आप कि शिवपाल सिंह यादव खुले मंच से कहते हैं कि aparnayadav का कहीं ना कहीं अपमान हो रहा है, तो जाहिर सी बात है वो सीधे तौर पर एक निमंत्रण भेज रहे हैं। अगर शिवपाल सिंह के हाथों में ये तमाम तरह की जिम्मेदारियां आती हैं तो जाहिर सी बात है aparnayadav वापसी करते हुए नजर।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं S P N nine news. Mulayam Singh Yadav की दो बहुएं, एक डिंपल यादव तो दूसरी aparnayadav. एक ने सपा का साथ बखूबी निभाया और सपा के साथ रहकर लोकसभा का चुनाव लड़कर जीत भी लिया, सांसद भी बन गए। लेकिन एक ने एक बड़ा स्टेप उठाया, सपा से दूरी बनाई, परिवार से दूरी बनाई और भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा हिस्सा बन गई। और भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ने के बाद से ही उसका अस्तित्व कहीं ना कहीं धराशायी होता हुआ नजर आया। aparnayadav ने जिस उम्मीदों के साथ भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा था, भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें नाउम्मीद कर दिया। और aparnayadav को लेकर अब कयास शुरू हो चुके हैं कि विधानसभा चुनाव से पहले ही, ठीक विधानसभा चुनाव के पहले यहां पर aparnayadav ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा था। अब चर्चाएं तेज हो रही हैं कि फिर से विधानसभा चुनाव से पहले aparnayadav घर वापसी करती हुई नजर आएंगी। और घर वापसी कोई और नहीं बल्कि राष्ट्रीय महासचिव के रूप में shivpal yadav ये जिम्मेदारियों को निभाते हुए नजर आएंगे। दरअसल क्या वजह है आपको बता देते हैं। दरअसल आपको ये बता दें कि uttar pradesh में नौ ऐसी विधानसभा सीटें हैं जिन पर उपचुनाव होते हुए नजर आएंगे, जिसमें आप फूलपुर की सीट लगा सकते हैं, जिसमें मैनपुर की करहल सीट है, जिसमें अंबेडकर नगर की सीट यहां पर नजर आती है, जिसमें फैजाबाद की सीट भी यहां पर नजर आती है। उसके अंदर जो विधानसभा सीटें हैं वो नजर आती हैं। लगभग कई सीटें मौजूद हैं जहां पर चुनाव उप होंगे, लेकिन देखा जाए तो इसी उपचुनाव के जरिए यहां पर सांसद अपनी विधायकी का पद भी छोड़ते हुए नजर आएंगे। और इस कड़ी में ये देखा जा रहा है कि क्या aparnayadav को बड़ा ऑफर यहां से मिल सकता है और क्या ये बड़ा ऑफर सपा की तरफ से दिया जा सकता है, क्योंकि साधने की कोशिश जरूर की जाएगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ होते होते लोकसभा चुनाव के नतीजों में हमने देखा, लेकिन विधानसभा चुनाव में पूरी तरह से धराशायी समाजवादी पार्टी भारतीय जनता पार्टी को करना चाहती है, तो एक बड़ी वजह बनती है, क्योंकि देखा जाए तो वो एन डी ए में तो दो फाड़ की स्थिति पैदा हो जाती है। संजीव बालियान की बात करें तो यहाँ पर बड़ी लड़ाई देखने को मिलती है, हार का सामना करना पड़ता है मुजफ्फरनगर से, तो किस तरीके से उनकी बौखलाहट निकलती है कि कैसे यहाँ पर इन्हें हराया गया है। तो ऐसे में एन डी ए जहां टूटने की कगार पर पहुंच रहा है, तो वहां कहीं aparnayadav ये बड़ा फैसला, बड़ा कदम उठा सकती है। इससे जुड़े हुए तमाम सवाल यहाँ पर बनते हैं, जहन में आते हैं। इन्हीं तमाम सवालों पर चर्चा करेंगे, जवाब निकालने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ सिराज मौजूद है, मेरे सहयोगी। सिराज, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सिराज, aparnayadav को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं। कयास है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थिति अब ऐसी हो चुकी है कि किसी सहारे की उन्हें जरूरत है। तो ऐसी घड़ी में aparnayadav क्या भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़कर सपा की तरफ जाएगी? क्योंकि सपा की मजबूती लोकसभा चुनाव में हमने देखी, तो क्या सपा की तरफ बढ़ती हुई नजर आएंगी?
जी देखिए, मुझे लगता है कि जिस तरीके से aparnayadav को लेकर के आपने जिक्र किया, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के हाथों भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त झेलना पड़ा, और जाहिर सी बात है कि अभी राज्य में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और केंद्र में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। इसके बावजूद देखा जाए तो समाजवादी पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया। लेकिन aparnayadav का आपने जिक्र किया कि क्या aparnayadav अब कहीं ना कहीं जरूरत है, तो मुझे लगता है aparnayadav कोई बड़ी दिग्गज नेता नहीं है जिन्होंने चुनाव जीता हो या कहीं ना कहीं कई सीटों पर उनका प्रभाव हो। जाहिर सी बात है वो समाजवादी पार्टी छोड़कर आई तो वो उनका पारिवारिक मसला होगा या फिर उनका अंदर खाने कोई बात बिगड़ती हुई नजर आएगी, उनकी मांगे पूरी होती हुई नजर नहीं आई होगी, जाहिर सी बात है इसलिए वो भारतीय जनता पार्टी का दामन थामती हुई नजर आई। अगर aparnayadav से इतना ही भारतीय जनता पार्टी प्रभावित होती तो कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव में उन्हें टिकट मिलता, विधानसभा चुनाव में उन्हें टिकट मिलता। चुनाव प्रचार में भी देखा गया कि कई मौकों पर, ज्यादा मौकों पर वो नजर नहीं आई। लेकिन aparnayadav अब क्या वाकई में अब समाजवादी पार्टी में वापसी करती हुई नजर आएंगी, ये अहम सवाल हो जाता है। क्योंकि आप देखिए कि जब से aparnayadav ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थाना है थामा है, उस वक्त से देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी ने ना उन्हें विधानसभा का चुनाव लड़वाया और ना ही उन्हें लोकसभा का चुनाव लड़वाया। और लोकसभा चुनाव के दौरान जिस तरीके से उन्होंने कहा था कि मैं जो है वो प्रियंका गांधी के खिलाफ जो है रायबरेली से चुनाव लड़ सकती हूं, मैं कैसरगंज से चुनाव लड़ सकती हूं, जब प्रियंका गांधी के नाम को लेकर चर्चा हो रही थी, जब बृजभूषण शरण सिंह के टिकटों पर जो है अटकलें लगाई जा रही थी, उस वक्त भी उनके बयान जो है वो सामने आए थे। उन्होंने कहा था मैं अमेठी से भी लड़ सकती हूं। और जब उनसे यह सवाल पूछा गया कि क्या आप मैनपुरी से चुनाव लड़ेंगी, तो साफ तौर पर वह कहती हैं कि मैं परिवार के किसी भी सदस्य के खिलाफ कभी भी चुनाव नहीं लड़ूंगी। तो इस बात को देखा जाए, अगर आकलन किया जाए तो जाहिर सी बात है aparnayadav इस बात को समझती हैं कि भारतीय जनता पार्टी उनको बड़े मौकों पर, बड़े मंचों पर जगह नहीं देने वाली, और इसीलिए वो कहीं ना कहीं अपने परिवार के प्रति एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती हैं ताकि भविष्य में अगर उनकी वापसी हो तो कुछ संकोच ना करना पड़े। और अब जो लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से समाजवादी पार्टी का प्रदर्शन रहा है, जाहिर सी बात है aparnayadav को लेकर के शिवपाल सिंह यादव ने भी चुनाव प्रचार के दौरान कहीं ना कहीं बयान दिया था कि aparnayadav का भारतीय जनता पार्टी में अपमान हो रहा है, और यह अपमान सिर्फ aparnayadav का नहीं है, पूरे के पूरे जो यादव परिवार है, मुलायम सिंह यादव का परिवार है, उसका हो रहा है। तो कहीं ना कहीं aparnayadav को लेकर के अब समाजवादी पार्टी में मंथन जारी है, और जिस तरीके से aparnayadav को लेकर के तमाम तरह के कयास लगाए जा रहे हैं, कहीं ना कहीं अब इसको हवा मिल गई है। और aparnayadav खुद जो है कई मौकों पर जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के लिए जो है सॉफ्ट कॉर्नर अपना रही है, जाहिर सी बात है इसको लेकर के अब जो हवा बन रही है उसमें सच्चाई नजर आती है।
देखिए, बिल्कुल यहाँ पर सॉफ्ट कॉर्नर aparnayadav के लिए सपा की तरफ से दिखाया जा रहा है, जिसमें भूमिका shivpal yadav ने अदा की जब लोकसभा का चुनाव था।
जब इंटरव्यू का दौर था, मैनपुरी में प्रचार प्रसार shivpal yadav करते हुए नजर आ रहे थे, उस दौरान उन्होंने ये भी कह दिया था कि aparnayadav को बड़ी जिम्मेदारियां सपा जरूर देता हुआ नजर आएगा। तो वहीं बड़ी जिम्मेदारियां अभी तो shivpal yadav लेते हुए नजर आ रहे हैं। सर आज बात कर रहे हैं तो नेता प्रतिपक्ष की भूमिका यहाँ पर विधानसभा सदन के अंदर की बात की जा रही है यूपी के, तो ऐसे में कहा जा रहा है कि akhilesh yadav नेता प्रतिपक्ष की भूमिका निभा रहे थे, जो कि जिम्मेदारी अब shivpal yadav को मिल जाएगी। shivpal yadav यहाँ पर नेता प्रतिपक्ष बनते हुए नजर आएंगे। तो अगर वो नेता प्रतिपक्ष बन जाते, क्योंकि कंफर्म कहीं ना कहीं माना जा रहा है, तो क्या shivpal yadav अपना बड़ा रोल यहाँ पर निभाते हुए नजर आएंगे कि वो aparnayadav को सपा में लेकर आ जाए?
जी, मुझे लगता है मैंने पहले ही कहा कि इस aparnayadav को लेकर के समाजवादी पार्टी में पहले से ही लोकसभा चुनाव के दौरान से ही मंथन जारी है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो अब सोचिए आप कि शिवपाल सिंह यादव खुले मंच से कहते हैं कि aparnayadav का कहीं ना कहीं अपमान हो रहा है, तो जाहिर सी बात है वो सीधे तौर पर एक निमंत्रण भेज रहे हैं कि आप आइए, आप जो है उस पार्टी में क्यों है जहां पर आपका सम्मान नहीं हो रहा है। तो मुझे लगता है शिवपाल सिंह यादव के हाथ में अगर uttar pradesh में समाजवादी पार्टी की कमान जाती है, और शिवपाल सिंह यादव कोई छोटे बड़े नेता नहीं है, वो छोटे मोटे नेता नहीं है, वो जाहिर सी बात है मुलायम सिंह यादव के भाई हैं और akhilesh yadav के कह कह सकते हैं करीबी भी हैं। तो आ, मुझे लगता है शिवपाल सिंह यादव अहम भूमिका निभा सकते हैं। अगर शिवपाल सिंह आ, के हाथों में ये तमाम तरह की जिम्मेदारियां आती हैं तो जाहिर सी बात है aparnayadav वापसी करते हुए नजर आएंगी।
देखिए बिल्कुल यहाँ पर शिवपाल की भी भूमिका देखने को मिल रही है। shivpal yadav यहाँ पर एक तरीके से कहा कह सकते हैं कि ससुर की भूमिका भी निभा सकते हैं, क्योंकि मुलायम सिंह यादव के भाई हैं और यहाँ पर akhilesh yadav के साथ जैसे जुड़ते हुए नजर आए, पहले अलग भी हुए लेकिन फिर वो उन्होंने सपा का दामन थामा और सपा के साथ मजबूती के साथ खड़े हैं। अपने बेटे को भी चुनाव लड़ाते हैं, अपने बेटे को भी मैदान में उतारते हैं और बदायूं की सीट अपने खाते में करवा लेते हैं। सपा को बहुमत कहीं ना कहीं uttar pradesh में मिलता हुआ नजर आया था। अब ऐसे में देखा जा रहा है कि akhilesh yadav तो केंद्र में राजनीति करना चाहते हैं, akhilesh yadav बड़ी भूमिका निभा रहे हैं कि केंद्र में रहकर वो uttar pradesh की जनता के लिए काम करेंगे, सदन के अंदर आवाज बनेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ अब ये कहा जा रहा है कि करहल विधानसभा सीट पर परिवार में से किसी को, सपा में से किसी को या फिर भारतीय जनता पार्टी को ऑफर बढ़ा दिया जाएगा कि उनके नेता यहां से छिटकते हुए नजर आए। अब यही देखना होगा कि इस पूरे मुद्दे में क्या कुछ नया मोड़ आता है। akhilesh yadav ने तो बीते दिन ऐलान कर भी दिया कि यहां पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ उतरते हुए करहल विधानसभा सीट को छोड़ सकता हूं, और इतना ही नहीं नेता प्रतिपक्ष की भूमिका को लेकर भी बड़ा ऐलान करते हुए नजर आए। लेकिन अब देखना होगा कि विधानसभा का उपचुनाव इन सीटों पर आखिरकार कब होता हुआ नजर आएगा और क्या वाकई यहाँ पर akhilesh yadav जल्दबाजी करते हुए नजर आएंगे या फिर संयम के साथ बड़ा ऑफर भारतीय जनता पार्टी के इन कार्यकर्ताओं को या फिर aparnayadav को देते हुए दिखाई दे सकते हैं। इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहे S P nine news. धन्यवाद।